हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. कई इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं, टॉपिक है इस पूरे करंट अफेयर्स वीडियो में, और सबसे इंपॉर्टेंट है जी ट्वेंटी। भारत को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिल गई है, तो इस वजह से एग्जामिनेशन के लिए कई सारे टॉपिक है, पॉइंट है इससे रिलेटेड जो आपको समझना चाहिए, उन सब पर बात करेंगे एक एक करके। ओके, इसके अलावा भी कई मुद्दे हैं, जैसे दुनिया की आबादी आठ अरब हो गई है अब। Birsa Munda के गांव में राष्ट्रपति पहुंची हैं जनजातीय गौरव दिवस पर। कौन सा गांव है वो, उसका नाम आपको पता होना चाहिए। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स वो जारी हुआ है दो हज़ार तेईस का, उसमें इंडिया का क्या स्थान है, दुनिया के अन्य देशों का क्या स्थान है, उस पर बात होगी। केंद्र सरकार ने प्रसार भारती का नया सीईओ नियुक्त कर दिया गया है, और भी कई मुद्दे हैं, टॉपिक है, सब पर चर्चा होगी एक एक करके। तो दोस्तों शुरू करते हैं। उससे पहले आपको बता दूं फिर से कि 18 नवंबर को, यानी कल ही, यानी शुक्रवार को सुबह ग्यारह बजे वीडियो आ रहा है मैराथन। इस साल का अब तक का टोटल करंट अफेयर्स, यानी ग्यारह महीने का एक ही वीडियो में आपको पूरा कंटेंट मिल जाएगा। देखना मत भूलना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो उस पर लिंक पर क्लिक करके आप रिमाइंडर भी लगा सकते हैं, ताकि अट्ठारह नवंबर को यानी शुक्रवार को कल ही आप वीडियो देख पाएंगे मैराथन ग्यारह बजे से। कुछ घंटे का वीडियो होगा, उसमें पूरे इस साल के अब तक के करंट अफेयर्स कंटेंट हो गए, वन लाइनर फटाफट करेंगे आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अभी कई सारे एग्जामिनेशन आने वाले हैं। कौन कौन से, एसएससी जीडी है, इसके अलावा सीजीएल है, और भी कई सारे एग्जामिनेशन राज्यों के, उन सब में बहुत ही काम आएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं कंटेंट आज के करंट अफेयर्स का, और मुद्दा यही है कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत को मिल गई है। इंडोनेशिया में वहाँ बाली एक सिटी है, तो वहाँ पर जी ट्वेंटी के शिखर सम्मेलन उसकी आयोजित की गई थी, यानी समिट आयोजित की गई थी। तो उसके आखिरी दिन यानी सोलह नवंबर को इसकी अध्यक्षता जी ट्वेंटी की भारत को मिल गई। आप देख रहे हैं इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट हैं जोको विडोडो, तो उन्होंने गैवल यानी हथौड़ा लकड़ी का अभी हाथ में आपने देखा, और ये देख रहे हैं कि हाथ में थमा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। ओके, और इस दौरान prime minister Narendra Modi Joko Widodo का हाथ भी थामे हैं। तो अब भारत के नेतृत्व में जी ट्वेंटी संगठन एक साल तक रहेगा, और जी ट्वेंटी की अगली समिट इंडिया में होने वाली है, दिल्ली में सितंबर दो हज़ार बाईस में ऐलान कर दिया जा चुका है। तो एक साल की अध्यक्षता के दौरान कई तरह की मीटिंग होगी, लगभग दो सौ बैठकें होंगी अलग-अलग तरह की, देश भर में होंगी, उनमें एक जम्मू कश्मीर भी है। ओके, और समिट कहाँ पर होगी, दिल्ली में होगी।
तो महत्वपूर्ण बात यह है, और इससे रिलेटेड कुछ बातें बताऊं फिर आगे बताएंगे कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता इस समय में, इस इकोनॉमिक वातावरण में क्यों इम्पोर्टेंट है। तो जी ट्वेंटी के इम्पोर्टेंट एक जी ट्वेंटी से रिलेटेड एक क्वेश्चन हो सकता है कि जी ट्वेंटी के शेरपा कौन है, तो अमिताभ कांत। ठीक है, शेरपा एक तरह से इस आयोजन को लेकर देश के भीतर सारी एजेंसी और विदेश के तमाम एजेंसियों, सरकारों के बीच में सामंजस्य बनाने का मुख्य काम करता है, तो उसे शेरपा कहा जाता है। ठीक है, तो जी ट्वेंटी का शेरपा कौन है, तो अमिताभ कांत, इंडिया के प्रेसिडेंसी के दौरान। ठीक है, जी ट्वेंटी का थीम और लोगो क्या है भारत की अध्यक्षता के दौरान, तो वो है वसुधैव कुटुंबकम, और ये लोगो आप देख रहे हैं। ठीक है, थीम क्या है, वसुधैव कुटुंबकम, one earth one family one future. ठीक है, और लोगो जो बनाया गया है आप देख रहे हैं, उसमें भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत जो रंग है, केसरिया, सफ़ेद, हरा, उसको शामिल किया गया, साथ में नीला भी शामिल किया गया इसमें। और भारत के राष्ट्रीय फूल कमल के साथ पृथ्वी को जोड़ा गया है, जो कि चुनौतियों के बीच में विकास को दर्शाता है। ठीक है, तो ये तो लोगो है और ये थीम है, ये कुछ पॉइंट थे जो कि आपको जानना जरूरी था। अब समझते हैं कि दुनिया के इस आर्थिक संकट के वातावरण में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कैसे इंपॉर्टेंट हो गई है। देखिए, सबसे पहले समझना होगा कि इस संगठन की स्थापना तो हुई थी 1999 में, लेकिन 2008 में ये इफेक्टिव तौर पर इसने काम करना शुरू किया था। 2008 में उस वक्त दुनिया भर में इकोनॉमिक क्राइसिस चल रही थी, इकोनॉमिक क्राइसिस जो अभी हालात है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, वैसे ही वैसे हालात 2008 में थे। तो तमाम देश इकट्ठे हुए, 19 देश और एक यूरोपीय यूनियन। उसके बाद जैसे जैसे ये वक्त बीतता गया तो जी ट्वेंटी एक इंस्टीट्यूट के रूप में, एक संगठन के रूप में विकसित हो होता चला गया। ओके, देखिए जी ट्वेंटी का जो मुख्य मकसद है ये वो इकोनॉमिक इशू पर काम करना है। जी ट्वेंटी दुनिया के जो 85% इकॉनमी है उसका एक समूह है। इसके जो मेंबर है उसकी जो इकॉनमी है वो दुनिया की 85% है। तो एक बार फिर से इस वक्त दुनिया की इकॉनमिक कंडीशन डवाडोल चल रही है। क्यों? रूस ने जो यूक्रेन पर अटैक किया और उसके बाद से दुनिया में आर्थिक हालात और कोरोना से पहले से ही स्थिति डवाडोल थी, तो ऐसे में भारत को जो अध्यक्षता मिली है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। दुनिया में इन्फ्लेशन यानी महंगाई, एनर्जी प्राइस का बड़ा संकट है, यानी जो कच्चा तेल है, गैस है, इन सब का प्राइस बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसे में इंडिया के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है इकोनॉमिक तौर पर इसको लीड करने का, ठीक है, जी ट्वेंटी को।
जी ट्वेंटी का जो परम लक्ष्य है वो इकॉनमी को, दुनिया की इकॉनमी को ठीक करना है, ट्रेड डिस्प्यूट को संभालना है। हालांकि वक्त के साथ साथ कुछ और मुद्दे भी इसमें शामिल होते जाते हैं, ठीक है। तो अभी जो G20 summit हुई है बाली में, जो 2022 की, जिसमें इंडिया को अध्यक्षता मिली है, तो उस जी समिट के समापन के दौरान, यानी शिखर सम्मेलन के समापन के दौरान घोषणा पत्र जारी हुआ और उसमें वो भी इम्पोर्टेंट है घोषणा पत्र आपके लिए जानना। इस घोषणा पत्र में स्वच्छ और टिकाऊ और सस्ती ऊर्जा के आदान प्रदान को गति देने की बात हो रही है और सदस्य देश ये चाह रहे हैं, इसमें बताया है कि इस शताब्दी यानी इस सेंचुरी के मध्य तक या उसके आसपास वैश्विक जो नेट जीरो ग्रीन हाउस गैसों का जो उत्सर्जन है वो प्राप्त करना है। मतलब हम जितना ग्रीन हाउस गैसें यानी वातावरण को गर्म करने वाली जो गैसें हैं वो पैदा कर रहे हैं, उतना ही हम उसको सोख लें, ऐसा व्यवस्था कर लें। विकासशील देशों, विशेष रूप से जो तमाम कमज़ोर देश हैं अर्थव्यवस्था वाले, वहाँ पर सस्ती, विश्वसनीय और टिकाऊ आधुनिक ऊर्जा वहाँ पर पहुँच सके। सार्वजनिक दायरे में जो नवीनतम तकनीक है, नई तकनीक है, वो सब उभरते हुए नए इन देशों को मिल सके जो डेवलपिंग कंट्री। और एक और ख़ास बात रही यहाँ पर जी ट्वेंटी के समापन के दौरान घोषणा पत्र में शामिल किया है कि आज का दौर युद्ध का नहीं है। आपको पता होगा, मैंने इससे पहले भी बताया था कि एससीओ का जो शिखर सम्मेलन हुआ था अभी कुछ महीने पहले, उसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा था कि ये युद्ध का युग नहीं है। तो उसी बात को, यानी आज का दौर युद्ध का नहीं है, उस बात को भी इस शिखर सम्मेलन के जो घोषणा पत्र है उसमें शामिल किया गया। एक और बात है कि परमाणु हथियारों का इस्तेमाल किसी भी कीमत पर नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है, महत्वपूर्ण बात ये रही। और एक और बात हुई है कि जो यूक्रेन पर जो हमला हुआ है रूस का, उसकी भी निंदा की गई, हालांकि इसका विरोध किया रूस ने, ठीक है। खास एक और इस जी ट्वेंटी सम्मेलन में बात रही कि जिनपिंग और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वो मिले, यानी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग दोनों मिले और ये डिनर चल रहा था उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उठे और उन्होंने अपना हाथ बढ़ाया। तो लद्दाख का जो स्टैंड ऑफ हुआ, जो गतिरोध चल रहा था सेना के बीच में, उसके बाद से ये पहला मौका है पिछले दो ढाई साल में जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और जिनपिंग ने सार्वजनिक रूप से इस तरह से मुलाकात की, हाथ मिलाया, बातचीत की। पिछले सितंबर में एससीओ की समिट हुई थी, उसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने और जिनपिंग ने दोनों ने बातचीत नहीं की थी, वो दूरी बनाए रखे थी। और लेकिन इस बार जो हाथ मिलाया और बातचीत हुई है, तो एक तरह से कह सकते हैं कि कोशिश इंडिया की तरफ से की गई है कि जो बॉर्डर डिस्प्यूट है जो हुआ है उस उसके बाद जो दोनों देशों के बीच में जो संबंध कठोर हुए उसको पिघलाने का एक संकेत है। ठीक है, तो ये सब इंपॉर्टेंट बातें आपने समझी जो ज़रूरी थी। ठीक है, इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट बात कि ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक के साथ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की बातचीत हुई है और उसमें जो ट्रेड एग्रीमेंट है जो होने वाला था दीपावली में ही, जो रुक गया था, उसको आगे बढ़ाने पर हुआ है। और ये भी बात हुई कि ब्रिटेन इंडियंस को ज़्यादा वीज़ा देगा। ठीक है, इसके अलावा फ्रांस के प्रेसिडेंट के साथ, अमेरिका के प्रेसिडेंट के साथ उन सबसे बातचीत भी हुई है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट बात है जी ट्वेंटी उन्नीस देश हैं इसमें और एक यूरोपीय यूनियन है। ठीक है, कौन कौन से देश हैं एक बार फिर से बता दूं कौन कौन से हैं। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, South Korea, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, ब्रिटेन, अमेरिका और यूरोपीय यूनियन। ठीक है, तो महत्वपूर्ण बातें और आगे भी जो भी अपडेट हुआ करेंगे वो सब मैं आपको बताऊंगा करंट अफेयर्स वीडियो में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। अब आबादी पर बात करते हैं। दुनिया की आबादी 15 नवंबर 2022 को कितनी हो गई, यानी अब कितनी आबादी, एग्जामिनेशन में क्या लिखना है आपको? आंसर है 8 अरब। अब 8 अरब आबादी हो गई है दुनिया की। 15 नवंबर को 8 अरब क्रॉस कर गया, यानी 8 अरब से ज़्यादा है। ठीक है, तो 8 अरबवें बच्चे ने धरती पर जन्म ले लिया, कब? 15 नवंबर को। इसका ऐलान किसने किया? तो यूनाइटेड नेशंस ने किया है। यूनाइटेड नेशंस का इससे पहले एक रिपोर्ट भी आई थी, World Population prospects 2022 summary of results, उसमें भी ये बताया गया था कि 15 नवंबर को 8 अरब क्रॉस कर जाएगी पूरी दुनिया की जो लोगों की आबादी है वो। तो अगर हम देखें कि किस तरीके से आबादी बढ़ी है, तो पहली ईस्वी में कितनी आबादी थी, आप देख रहे हैं कि 20 करोड़ आबादी थी। ये पूरा चार्ट है और किस तरह से 2022 में अब हम लोग नवंबर में 15 नवंबर को 8 अरब पार कर चुके हैं। इस आंकड़े में आप देखेंगे कि 100 करोड़ आबादी पहुंचने में कितना 1800 वर्ष लग गया था, ठीक है, लगभग। और आप देखिए कि 2010 में 7 अरब था, उस समय से 100 करोड़ बढ़ने में 2022 में मात्र 12 वर्ष लगे हैं। तो इतनी तेज़ी से आबादी बढ़ रही है लगातार। अगर हम बात करेंगे कि यूएन के मुताबिक दुनिया में जो अलग-अलग देशों में टॉप 10 किसकी आबादी कितनी है, तो सबसे ज़्यादा चाइना की है, उसके बाद इंडिया की है, फिर America, Indonesia, Pakistan, Nigeria, Brazil, Bangladesh, रूस और मैक्सिको के। ये पूरा आंकड़ा आप देख रहे हैं। लेकिन 2023 में इंडिया चाइना को क्रॉस कर देगा, मतलब सबसे ज़्यादा आबादी 2023 में होने वाली है इंडिया की। ठीक है, तो दुनिया भर में जो World Population है उसको कंट्रोल करने की कोशिशें हो रही हैं और इंडिया में भी चल रही हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आते हैं। उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूं कि अब तक का टोटल करंट अफेयर्स PDF अवेलेबल हो चुका है, जो कि आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। One Year का मेंबरशिप है, मेंबरशिप के जरिए लेना होता है और उसके थ्रू मिलता है PDF, करंट अफेयर्स का वीकली मॉक टेस्ट होता है, exam based monthly test series होता है और डिस्काउंट होता है बुक्स पे। ठीक है, और अब तक का टोटल करंट अफेयर्स का जो मैराथन वीडियो है वन लाइनर वो अवेलेबल हो रहा है 18 नवंबर को, शुक्रवार की सुबह 11 बजे, देखना मत भूलना। अगर आप ये वीडियो उसके बाद देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, वहाँ भी लिंक अवेलेबल है। अगला क्वेश्चन होगा जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी CCPI, इंग्लिश में कहेंगे इसे क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023, उसमें भारत की रैंकिंग क्या रही? आंसर होगा एट्थ, 8। देखिए, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जो है उसमें भारत ने बेहतर प्रदर्शन किया है। पिछले साल की तुलना में इंडिया 2 पायदान बेहतर हुआ है। पिछली जो रिपोर्ट थी वो रिपोर्ट थी 2022 की, उसमें इंडिया टेंथ पोजीशन पर था और 2023 की रिपोर्ट जो अभी आई है उसमें इंडिया का स्थान एट्थ पोजीशन पे है। ठीक है, तो भारत ने कम कार्बन उत्सर्जन और साथ में रिन्यूएबल एनर्जी के उपयोग को बढ़ावा दिया है, तो इस वजह से इंडिया की पोजीशन जो है वो थोड़ी सी बेहतर हुई है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि भारत अपने 2030 के जो उत्सर्जन लक्ष्य है उसको पूरा करने के लिए, प्राप्त करने के लिए ट्रैक पर है। भारत 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे के तापमान को के लिए बेहतर काम कर रहा है। दुनिया के जो तापमान है वो 2 डिग्री सेल्सियस मतलब बढ़ने का जो है उसके अंडर में ही रखे, उसके लिए जो टारगेट दिया गया वो भारत बखूबी कर रहा है। तो यहाँ सवाल होगा कि इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है, तो German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क, तो उसी ने संयुक्त रूप से इस रिपोर्ट को जारी किया है। और इसमें आप देख रहे हैं कि सबसे बड़ा जो सबसे ज़्यादा जो स्थिति खराब है पॉल्यूशन को लेकर, प्रदूषक सबसे बड़ा वो सब कौन है, जो रेड कलर में दिख रहे हैं वो सब है। ठीक है, ग्रीन कलर में इंडिया है और कुछ और देश हैं जो कि बेहतर पोजीशन पे हैं, और बाकी अमेरिका हो गया, रशिया हो गया, चाइना हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया। ठीक है, तो ये सब देश जो हैं वो बहुत बड़े प्रदूषक हैं। ओके, और चाइना की स्थिति खराब हुई है। पिछली रिपोर्ट में 13वां स्थान था चाइना का, अब फिफ्टी फर्स्ट स्थान हो गया है। मतलब उसने कार्बन को उत्सर्जन को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास नहीं किए हैं। अगर हम देखेंगे कि इस रैंकिंग में टॉप 10 पोजीशन किसकी क्या है, तो आप देखिए पहला 3 स्थान खाली रखा गया है। क्यों? क्योंकि जो टारगेट दिया गया था उसको अचीव मतलब उतनी बेहतर तरीके से नहीं किया। फोर्थ स्थान पर है डेनमार्क, फिफ्थ पे है स्वीडन, सिक्स पे है चिली, सेवन्थ पे है मोरक्को, एट्थ पे इंडिया है, नाइन्थ पे एस्टोनिया है और टेंथ पे है नॉर्वे। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात। अब आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 15 नवंबर को। Birsa Munda की जयंती को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार 2021 में मनाया गया था, जयंती 15 नवंबर को होती है। अगला क्वेश्चन लेते हैं इससे रिलेटेड, फिर डिटेल और बात करेंगे। क्वेश्चन होगा, Birsa Munda के गांव का नाम बताएं जहां जनजातीय गौरव दिवस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहुंची हैं, उन्होंने दौरा किया, विजिट किया। आंसर होगा इसका उलीहातू। ठीक है, उलीहातू, ये नाम आप ध्यान रखना। ये झारखंड के खूंटी जिले में स्थित है। कहाँ पर है? खूंटी जिले में स्थित है। तो राष्ट्रपति के विजिट हुआ है और वो भी Birsa Munda के गांव में, तो उसका नाम आपको ध्यान रखना चाहिए क्योंकि एग्जामिनेशन में क्वेश्चन कभी भी आ सकता है। तो उलीहातू नाम है और जिला है खूंटी जिला। तो फोटोग्राफ भी देख रहे हैं आप कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू वहाँ पहुँची और जो जन्म स्थान है वहाँ पर एक मूर्ति है उनकी, वहाँ पर उन्होंने श्रद्धांजलि दी। ठीक है, प्रतिमा को माल्यार्पण किया। द्रौपदी मुर्मू खुद जनजाति यानी शेड्यूल ट्राइब समुदाय से रखती हैं। जन्म संथाल जनजाति में हुआ था राष्ट्रपति का भी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं Birsa Munda की। Birsa Munda का जन्म हुआ था 15 नवंबर 1875 को, 1875 को उलीहाती गांव झारखंड में। मुंडा एक जनजाति है, ट्राइब है, समूह है, तो उसी में उनका जन्म हुआ था। और उन्होंने तमाम लोगों को इकट्ठा करके अंग्रेज़ों का जो गला लगान लगाया जाता था अंग्रेज़ों के द्वारा, उसकी माफ़ी के लिए उन्होंने आंदोलन चलाया था। और ये धीरे धीरे ये अंग्रेज़ों के खिलाफ पूरा इन्होंने आंदोलन चलाया, इनको सज़ा भी हुई थी। और फिर ऐसी स्थिति आई कि मुंडाओं और अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ सिपाहियों के बीच में युद्ध होते थे और Birsa Munda ने और उनके चाहने वाले लोगों ने, पूरी टीम ने अंग्रेज़ों के नाक में दम करके रखा था। मतलब कि आज़ादी के जो बहुत सारे वीर हैं उनमें Birsa Munda का भी स्थान बहुत प्रमुख है। इनको भगवान माना जाता है, भगवान Birsa Munda के तौर पर इनको जाना जाता है। कई बार इन्होंने अंग्रेज़ों को हराया अपने तीर धनुष से। हालांकि बाद में अंग्रेज़ों की के कैद में वर्ष 1900 में, 9 जून 1900 में इनकी मृत्यु हो गई थी, निधन हो गया था।
तो आज भी बिहार, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, इन सब के जो आदिवासी इलाके हैं वहाँ पर Birsa Munda को भगवान की तरह पूजा जाता है। ठीक है, महत्वपूर्ण बात ये है। और झारखंड में ही है तो झारखंड की भी बात करें, मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन, गवर्नर रमेश बैस, और राजधानी रांची है। अगला क्वेश्चन आते हैं, महिंद्रा समूह का पहला ग्रीनफील्ड फार्म मशीनरी प्लांट किस राज्य में स्थापित हुआ, जिसका उद्घाटन केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने नवंबर 2022 में किया? आंसर होगा मध्य प्रदेश। 15 नवंबर को ये उद्घाटन किया गया इस ग्रीनफील्ड फार्म का, और ये महिंद्रा समूह का ये पहला ऐसा ग्रीनफील्ड ये एक प्लांट है। ग्रीनफील्ड का मतलब क्या हुआ? ग्रीनफील्ड का मतलब हुआ कि एक बहुत बड़ी परियोजना ऐसी ज़मीन पर लगाई जाए जहां पहले से कोई निर्माण न हो, और उससे मतलब एक प्रोजेक्ट से रिलेटेड तमाम छोटी-छोटी जो भी ज़रूरतें हैं वो सब वहीं पूरी कर ली जाए। ठीक है, उसके तमाम प्रोडक्ट वहीं बनाए जाए, तो इसको ग्रीनफील्ड प्रोडक्ट, प्रोजेक्ट कहा जाता है। तो ये प्लांट लगाया है किसने? तो महिंद्रा समूह ने। ठीक है, कई जगह आपको ये पढ़ने को मिलेगा कि ये देश का पहला है, ऐसा नहीं है, देश में कई सारे ग्रीनफील्ड प्लांट हैं, फैक्ट्रियाँ हैं। ये बात हो रही है किसकी? तो महिंद्रा समूह की। महिंद्रा समूह का, महिंद्रा यानी महिंद्रा एंड महिंद्रा का के कई सारे फैक्ट्री हैं देश भर में, लेकिन अगर हम ग्रीनफील्ड फैक्ट्री कहेंगे, फार्म मशीनरी प्लांट की बात करेंगे, ख़ासतौर पे ग्रीनफील्ड फार्म मशीनरी प्लांट, तो वो है कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। ठीक है, मध्य प्रदेश में कहाँ पर इसे स्थापित किया गया है, किस जगह पर? ये धार जिले के पीथमपुर, वहाँ पर ये स्थापित किया गया है। ठीक है, इसमें क्या होगा? तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो तमाम तरह की मशीनरी है उन सब का उत्पादन होगा। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं द हिंदू के बिजनेस लाइन में। ठीक है, और नरेंद्र सिंह तोमर ट्रैक्टर पर बैठे हैं, ड्राइवर सीट पर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। राष्ट्रीय प्रेस दिवस यानी नेशनल प्रेस डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 16 नवंबर को। राष्ट्रीय प्रेस दिवस इसी दिन मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? दरअसल 1956 में भारत में प्रेस की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए एक प्रेस परिषद बनाने के लिए प्रेस आयोग की योजना बनाई गई थी। ठीक है, तो 4 जुलाई 1966 को प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। हालांकि ये एक्टिवली 16 नवंबर 1966 से ये प्रभावी हुआ था, तो इसलिए 16 नवंबर को ये राष्ट्रीय प्रेस दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया वो भारतीय प्रेस की गुणवत्ता की जांच करता है और पत्रकारिता की गतिविधियों को पर नज़र रखता है, खासतौर पर प्रिंट मीडिया को लेकर। ठीक है, तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? उसके अध्यक्ष तो न्यायमूर्ति जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्र सरकार ने प्रसार भारती का नया सीईओ किसे नियुक्त किया? आंसर होगा गौरव द्विवेदी। गौरव द्विवेदी वो छत्तीसगढ़ कैडर के 1995 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। तो पाँच साल के लिए अब ये प्रसार भारती के सीईओ बन गए हैं। कैसे नियुक्ति होती है? तो उपराष्ट्रपति के नेतृत्व में एक कमेटी है जो प्रसार भारती के सीईओ का नाम सेलेक्ट करती है और उसके बाद उसे राष्ट्रपति को भेजा जाता है। फिर राष्ट्रपति यानी सरकार की सहमति के बाद राष्ट्रपति ओके कर देते हैं और फिर नियुक्ति हो जाती है। प्रसार भारती को ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है और ये भारत की सार्वजनिक प्रसारण संस्था है। वैसे इसको तो बनाया गया था इस उद्देश्य थे से कि बीबीसी की तरह एक संगठन बन जाए और वो आ, सरकार में बहुत ज़्यादा सरकार के प्रभाव में आए बिना वो काम कर सके, लेकिन ये प्रसार भारती कहीं ना कहीं ये सरकार के प्रभाव में अभी भी है। ठीक है, स्थापना कब हुई थी? ट्वेंटी थर्ड नवंबर 1997 को प्रसार भारती की, मुख्यालय न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन होगा सुनील शेंडे, उनका निधन हो गया चौदह नवंबर 2022 को, तो इनमें से क्या थे? आंसर होगा एक्टर, अभिनेता थे, 75 ईयर के थे, उनका निधन हो गया चौदह नवंबर को। बहुत सारी फिल्मों में उन्होंने एक्टिंग की थी, जाना पहचाना उनका चेहरा है। ठीक है, महत्वपूर्ण बात। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी का अध्यक्ष दूसरी बार किसे चुना गया है, कौन बन गए हैं? आंसर होगा ग्रेग बर्कले। ठीक है, तो सर्वसम्मति से तेरह नवंबर को उनको दूसरे कार्यकाल के लिए आईसीसी का चेयरपर्सन चुन लिया गया है। पिछली बार वो वर्ष 2020 में बने थे अध्यक्ष, नवंबर 2020 में, न्यूजीलैंड से हैं। ठीक है, महत्वपूर्ण बात। और फोटोग्राफ ये रहा। और हाँ, इसी दौरान जो बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं जय शाह, उनको आईसीसी की वित्त और वाणिज्यिक मामलों के समिति का प्रमुख भी चुन लिया गया है। आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में, यूनाइटेड अरब अमीरात में। सीईओ कौन है? जियोफ एलॉर्डिस। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, किस फिल्म इंडस्ट्री के मशहूर एक्टर कृष्णा घट्टा मनेनी, उनका निधन हो गया 15 नवंबर 2022 को। आंसर होगा तेलुगु। तेलुगु के मशहूर एक्टर थे, कृष्णा के नाम से बहुत मशहूर थे और आपको बताऊं कि सुपरस्टार महेश बाबू के वो पिता थे। उनका निधन हो गया 15 नवंबर को कार्डियक अरेस्ट के वजह से। 79 ईयर के थे वो, ठीक है। और फोटोग्राफ आप देख रहे हैं इनका। कई फिल्मों में उन्होंने डायरेक्शन किया, कई फिल्मों को प्रोड्यूस भी किया और उनको 1997 में Filmfare life time achievement award भी मिल चुका है। 2009 में उनको पद्म भूषण अवार्ड भी मिल चुका है। तो कार्डियक अरेस्ट की वजह से उनका डेथ हो गया। कार्डियक अरेस्ट में क्या होता है कि दिल जो है, हार्ट अचानक धड़कना बंद कर देता है, मेडिकल इमरजेंसी होती है। सीपीआर अगर दिया जाए तो कुछ हालात में जान बच जाती है, ठीक है। तो इनका निधन हो गया। एक शानदार एक्टर थे, डायरेक्टर थे और प्रोड्यूसर थे फिल्मों के। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस भारतीय को प्रतिष्ठित डेमिंग अवार्ड 2022 मिला है? आंसर होगा एल गणेश, ठीक है। न्यूज़ भी आप देख रहे हैं द हिंदू में, और वो राणा ग्रुप के चेयरपर्सन हैं, चेयरमैन हैं। तो उनको टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट और उसमें जो उन्होंने काम किया उसके लिए ये अवार्ड दिया गया है। और ये अवार्ड पाने वाले वो तीसरे भारतीय हैं। विश्व स्तर पर वे पांचवें व्यक्ति हैं जिन्हें डेमिंग पुरस्कार ये मिला है। राणे समूह के अध्यक्ष हैं। फोटोग्राफ ये रहा मेरे बगल में देख रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट बात, ये जो अवार्ड है वो जापान में दिया जाता है। जापान में ये ख़ास तौर पे ये अवार्ड है किन के नाम पे, तो डेमिंग के नाम पे, डब्ल्यू एडवर्ड डेमिंग। उन्होंने क्या किया था जापान में जाकर कि वहाँ क्वालिटी, प्रोडक्ट की क्वालिटी और गुणवत्ता, इन सब को लेकर बहुत काम किया था, जिस वजह से दुनिया भर में जापान के जो प्रोडक्ट हैं वो फैले थे और उससे जापान की इकॉनमी बूस्ट हुई थी। तो उसी को लेकर जापान में एक समूह है जिसने ये अवार्ड बनाया हुआ है और ये दुनिया में जो क्वालिटी कंट्रोल पर काम करते हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला question, Formula One Brazilian Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीता? आंसर होगा जॉर्ज रसेल, ठीक है। 13 नवंबर को उन्होंने ये जीत लिया। मर्सिडीज़ के ड्राइवर हैं, ब्रिटेन से हैं और उनकी ये पहली फार्मूला वन ग्रांड प्रिक्स जीत बताई जा रही है, ठीक है। फोटोग्राफ ये रहा। तो अगर हम बात करें अब तक फार्मूला वन ग्रांड प्रिक्स अलग-अलग जगहों पे हुए हैं, किन-किन ने जीता है, तो पूरी लिस्ट ये रही, ठीक है। ये पूरी लिस्ट रही, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने PDF दिया हुआ है, डेली का PDF फ्री होता है, या आप Sarkari Job News का जो ऐप है वहाँ से आज का PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और मेंबरशिप लिया हुआ है वो तो आसानी से, और डेली का PDF सभी के लिए फ्री है। हाँ, वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली ये सब वो मेंबरशिप वाले ही डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, विश्व मधुमेह दिवस यानी वर्ल्ड डायबिटीज़ डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 14 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, डायबिटीज़ के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए ये दिवस आयोजित किया जाता है, मनाया जाता है। डायबिटीज़ इसकी वजह से अंधापन, गुर्दे की यानी kidney failure, heart disease, stroke, इन सब की समस्या होती है। और अगर हम स्वस्थ आहार लें, टेंशन कम लें, शारीरिक गतिविधि बेहतर रखें तो मधुमेह यानी डायबिटीज़ से बच सकते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, वांगला फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? आंसर होगा मेघालय। तो मेघालय में ये मनाया जाता है। 3 दिवसीय ये फेस्टिवल होता है और 10 नवंबर से 12 नवंबर तक ये आयोजन हुआ है। ठीक है, कहाँ पर? मेघालय में। ओके, और इसको 100 ड्रम त्यौहार के रूप में भी जाना जाता है। गोरो जनजाति इस फेस्टिवल को खासतौर पर मनाती है। ओके, महत्वपूर्ण बात ये रही, मेघालय की बात करें, राजधानी शिलोंग है, गवर्नर है बी डी मिश्रा, मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और शेयर जरूर कर दीजिए तमाम मित्रों को। और फिर से बता दूं कि मैराथन करंट अफेयर्स video देखना मत भूलना, 11 महीने का अब तक का। इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो वहाँ जाके आप रिमाइंडर भी लगा सकते हैं। 18 नवंबर की सुबह 11 बजे वीडियो आएगा, लाइव होगा। अब मिलते हैं कल।